Welcome friends, रविवार की स्पेशल ऑनलाइन क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं राजकुमार यदुवंशी आज आपको दिखाऊंगा पर्यावरण अध्ययन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण सवाल और उनके जवाब। आप लोग ध्यान से देखिएगा और इस क्लास को पूरा देखिएगा, सभी जानकारी आपको समझ में आएगी, ये हमारी गारंटी होगी। ठीक है, तो पूरा देखिएगा, एंड तक देखिएगा। और अगर इस क्लास से संबंधित कोई आपके मन में विचार है तो आप उसे हमें निसंकोच शेयर कर सकते हैं। जैसा कि आप ये कुछ सवाल देख रहे हैं, ये सभी आपने पहले पढ़ लिया है और आज हम देखेंगे इसमें बचे हुए क्वेश्चंस, तो ध्यान से देखिएगा इस क्लास को और एंड तक देखिएगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, बहुत से फ्रेंड्स जो हैं वो CTET की परीक्षा की तैयारी के लिए हैं, बहुत से लोग जो हैं वो टेट परीक्षा और डीएलएड की परीक्षा के लिए दिनों रात लगे हुए हैं। तो उनसे बस यही एक बात कहना है कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, लहरों से डर कर नैया पार नहीं होती। हौसला बना के रखना है, बस सफलता तो खुद चलती आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। ये आपको जो नंबर दिख रहा है, इसको वीडियो को पीछे करके आप स्क्रीनशॉट ले लें अथवा अथवा इसको नोट कर लें। PVR Study का ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर है, इसमें आपको सभी जानकारी अपडेट कराया जाएगा। हम शुरू करेंगे हंड्रेड नंबर क्वेश्चन से, जो कि आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। ठीक है, तो हम लोग पीछे की तरफ से चलेंगे हंड्रेड नंबर से और लास्ट तक देखेंगे। ठीक है, पहला सवाल आपके सामने जो आ चुका है वो कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सर्वोच्च पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार है? मतलब विश्व का सबसे बड़ा पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार कौन सा है, ये आपको बताना है। ध्यान दीजिएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका बी। बी मतलब गोल्डन पांडा पुरस्कार। गोल्डन पांडा पुरस्कार इस समय से सही है और क्यों सही है ये भी हम आपको बताएंगे, बिल्कुल विस्तृत अध्ययन करवाएंगे, ध्यान से देखिएगा, सब कुछ समझ में आएगा। गोल्डन पांडा पुरस्कार पर्यावरण संरक्षण को प्रोत्साहन देने के लिए प्रदान किया जाने वाला विश्व का सर्वोच्च पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार है। इसे ग्रीन ऑस्कर के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? ग्रीन ऑस्कर के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान दीजिएगा, अब हम आपको कुछ क्लियर क्वेश्चन दिखाएंगे विदाउट वाटरमार्क। किसके नेतृत्व में चिपको आंदोलन को बल मिला? सुंदरलाल बहुगुणा, अमृता देवी बिश्नोई, मेघा पाटकर और के के बनर्जी। मित्रों मैं आपको बता दूं, अगर आप इसी तरह का बिल्कुल क्लियर देखना चाहते हैं वीडियो तो आप हमें Unacadmy पर फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां पर आपको एकदम बिल्कुल शुद्ध और क्लियर वीडियो मिलेगा। ठीक है, अगर कोई समस्या होती है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर अथवा स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। तो आप सभी जानते हैं चिपको आंदोलन क्यों शुरू किया गया था, क्योंकि आपके उत्तराखंड में एक जंगल था और उसको काटने के लिए सरकार ने बोली लगाई थी और उस जंगल को काटने से बचाने के लिए वहाँ की महिलाओं ने चिपको आंदोलन शुरू किया। चिपको आंदोलन का मतलब ये था कि जो भी पेड़ थे वहाँ पर जिनकी कटाई के लिए बोली लगाई गई थी, उनसे चिपक चिपक कर सभी महिलाएँ और पुरुष खड़े हो गए, जिससे कि उन पेड़ों को ना काटा जाए और इस तरह से सरकार को अपना फैसला वापस करना पड़ा और उत्तराखंड की वो जंगल को बचाया जा सका। यही हुआ चिपको आंदोलन में, ठीक है। तो जो चिपको आंदोलन था ना बाबू, ये सुंदरलाल बहुगुणा इनके नेतृत्व में इसको बल मिला हुआ था। कैसे? देखिए, चिपको आंदोलन एक पर्यावरण रक्षा का आंदोलन था। यह भारत के उत्तराखंड राज्य में किसानों ने वृक्षों की कटाई का विरोध करने के लिए किया था और इस आंदोलन में स्त्रियाँ भारी संख्या में थी। इस आंदोलन में सुंदरलाल बहुगुणा को बल मिला। अगला सवाल आपके सामने जो आ चुका है उसे आप ध्यान से देखिएगा। कह रहा कि संरक्षण या विनाश पुस्तक के लेखक कौन है? सरला बहन, वंदना शिवा, जिम कॉर्बेट या रस्किन बॉन्ड। आप सभी जानते होंगे इन सब के बारे में, जितने भी राइटर यहाँ पर आपको लिखे गए हैं नाम, तो इनमें से राइट आंसर जो आपका हो जाएगा संरक्षण या विनाश का सिद्धांत, इसको सरला बहन नाम के लेखक ने लिखा हुआ था। यह पुस्तक पर्यावरण के संरक्षण से संबंधित है, ठीक है। अगला है पर्यावरण एवं वन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाने वाला कौन सा पुरस्कार है? पर्यावरण मित्र पुरस्कार, पर्यावरण श्री, वृक्ष मित्र या तरु मित्र। तो वो पुरस्कार का नाम बताएँ जो आपको भारत सरकार के द्वारा यानी कि वन मंत्रालय द्वारा दिया जाता है। उस पुरस्कार का नाम आप लोग समझ चुके होंगे, ये नाम है इसका बाबू वृक्ष मित्र। क्या नाम है? वृक्ष मित्र। ऑप्शन नंबर आपका डी वाला हो जाएगा सही, ठीक है। पर्यावरण एवं वन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा इंदिरा प्रदर्शनी वृक्ष मित्र पुरस्कार प्रारंभ किया गया। यह पुरस्कार ऐसे व्यक्तियों तथा संस्थाओं को दिया जाता है जो वनीकरण को बढ़ावा देते हैं, यानी कि वनों की रक्षा करते हैं, वन ज़्यादा संख्या में लगाते हैं और उनकी संरक्षण करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, सुश्री मेघा पाटकर का संबंध निम्न में से किससे है? वैज्ञानिक अनुसंधान से है, जल संरक्षण से, पर्यावरण संरक्षण, भूमि सुधार, किससे है ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप लोग समझ चुके होंगे, जल्दी से कमेंट करके बताएँ और फिर हम आपको सही उत्तर बताते हैं। आपको कमेंट करने का पूरा पर्याप्त टाइम दिया जाता है, उस समय के बीच में अवश्य कमेंट कर दिया करें। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पर्यावरण संरक्षण, ठीक है। कैसे हो जाएगा ध्यान दीजिएगा। मेघा पाटेकर प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता एवं पर्यावरणविद हैं। इनका जन्म दिसंबर उन्नीस सौ चौरानबे में मुंबई अर्थात माया नगरी में हुआ था। मेघा पाटेकर ने नर्मदा बचाओ आंदोलन की स्थापना भी किया था। तो समझ गए होंगे ना पूरी बात। अगला, पौधे एवं जंतु की संकटग्रस्त प्रजातियों को प्रदर्शित करने के लिए निम्न पुस्तक तैयार की गई है, वो कौन सी पुस्तक है? श्वेत data book, red data book, नील डाटा बुक या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से कमेंट करके बताएँ और फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। फटाफट करें, देर ना करें। समझ चुके होंगे आप कौन सी बुक है वो।
जी, वो बुक है आपकी रेड डाटा बुक। आप जानते होंगे रेड डाटा बुक क्या है। ये आई you C N, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं international union for conservation of nature, red data book का प्रचलन किया गया। रेड डाटा बुक का प्रकाशन करता है, कौन करता है? आई you C N जो है ये रेड डाटा बुक का प्रकाशन करता है। रेड डाटा बुक 1964 में प्रारंभ किया गया था। इसमें पौधों एवं जंतुओं की संकटग्रस्त प्रजातियों को प्रदर्शित करने के लिए इसको शुरू किया गया। मतलब कि जो पौधे हैं या फिर जो भी जानवर हैं जो विलुप्त हो रहे हैं, यानी कि ऐसा लग रहा है कि वो धरती से ख़त्म हो जाएंगे, एकदम उनका अस्तित्व ख़त्म हो जाएगा, तो उनको सेव करने के लिए ये बनाया गया है, ठीक है ना। रेड डाटा बुक में इनके नाम नोट किए जाते हैं और फिर हमारे वन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा उनको संरक्षण प्रदान किया जाता है, मतलब कि विशेष संरक्षण मिलता है। जैसे आप जानते होंगे काला हिरण है ना, अभी एक मामला चल रहा था सलमान खान जी का, क्यों? क्योंकि काला हिरण की संख्या बहुत कम है और उन्होंने काला हिरण का शिकार किया हुआ था। तो ऐसे बहुत से एग्जाम्पल हैं जो यहाँ पर आप देखते होंगे, जैसे इस समय बाघों की संख्या काफ़ी कम हो रही है, तो जो भी जानवर या जो भी पौधे धरती से गायब हो रहे हैं, ख़त्म हो रहे हैं, उनको विशेष संरक्षण मिलता है जिससे कि वो धरती पर बने रहें, उनका अस्तित्व बना रहे। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, ये कह रहा है वन्य जीव संरक्षण पर निम्न में से कौन सी असरकारी संघ यानी कि एनजीओ समर्पित है? W W F for nature Bharat, भारतीय वन्य जीव बोर्ड, राष्ट्रीय वन्य जीवन क्रिया योजना या उपरोक्त सभी। ये सभी आपको बताना है इसमें से कमेंट करके फटाफट। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर आप इस तरह का और भी अच्छी तरह से क्वेश्चन देखना चाहते हैं, उनका डिस्क्राइब अध्ययन करना चाहते हैं, तो आप हमें Unacadmy पर फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दी गई है, वहां से आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और आप पूरा कंप्लीट कोर्स पर्यावरण और बाल विकास मनोविज्ञान के साथ साथ सामाजिक विज्ञान और इतिहास भूगोल का कोर्स भी इसी तरह से पीडीएफ फाइल के रूप में अध्ययन कर सकते हैं। अगर आप इस पीडीएफ फाइल को अपने फ़ोन में प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमें स्क्रीन पर दिखाए गए व्हाट्सएप नंबर पर जे ओ I N join लिख करके मैसेज करें और क्लास ज्वाइन करें। इन दिखाए गए ऑप्शन में से आपका नंबर ए ऑप्शन सही है, W W F for nature Bharat. W W F for nature Bharat इसका मतलब क्या है? देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का मतलब हुआ world wide fund for nature, world wide fund, ये, ये डब्ल्यू का मतलब हुआ वर्ल्ड, दूसरा डब्ल्यू का मतलब हुआ वाइड यानी कि डब्ल्यू I D E, और एफ का मतलब हुआ फाउंड यानी F O U D N D found और फॉर नेचर लिखा गया है, ठीक है ना। तो डब्ल्यू डब्ल्यू का मतलब हुआ, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का मतलब हुआ world wide fund for nature. संस्था भारत में विश्व स्तर पर N G O S, N G O S को कहते हैं गैर सरकारी संस्था के रूप में पर्यावरण संरक्षण के लिए काम करती है। रेड डाटा बुक में सम्मिलित है, कौन सम्मिलित है? विलुप्त हो रहे जीव, शुभेय जीव, आपत्ति जीव, ग्रस्त जीव, यानी कि ये सभी। तो अब आप लोग समझ चुके होंगे, इसका उत्तर बहुत ही आसान है और बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, मतलब ज़रूरी है। विलुप्त हो रहे जीव और ये आपके सुबह जीव, आपत्तिग्रस्त जीव, ये सभी ये सभी इसमें शामिल हैं बाबू, सभी, क्योंकि ये सभी जो है दुर्लभ प्रजातियां या फिर गायब हो रही प्रजातियों के यहाँ पे बारे में बताया गया है, है ना। तो इसके बारे में अगर हम आपको बता दें डिस्क्राइब करके, तो आप जानते होंगे आई you C N एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो विलुप्त हो रहे जीव, सुबह जीव, आपत्तिग्रस्त जीव तथा पादपों से संबंधित रेड डाटा बुक जारी करता है। इस पुस्तक में क्रांतिक रूप से संकटापात्र जीवों को गुलाबी पृष्ठों पर दर्शाया जाता है और जैसे ही कोई जीव पर्याप्त संख्या में वृद्धि कर लेता है तो उसको हरे पृष्ठों पर स्थानांतरित कर दिया जाता है। समझ गए ना? तो अगला क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। कह रहा कि एक अध्यापक मेधा पाटेकर व अमृता देवी बिश्नोई के योगदान पर बोल रहा है, क्योंकि दोनों का संबंध जल संरक्षण के आंदोलन से है, दोनों महिला सशक्तिकरण आंदोलन से संबंधित हैं, दोनों के आंदोलन पर्यावरणीय मुद्दों पर हैं, दोनों ने चिपको आंदोलन आगे बढ़ाया था। ये सभी सवाल आप लोग Unacadmy पर पढ़ चुके होंगे अब से लगभग एक महीना पहले। कौन-कौन Unacadmy पर ये क्वेश्चन देख चुका है जल्दी से कमेंट करें कि हाँ मैंने देखा है, और जो नहीं देखा वो भी कमेंट करे कि मैंने नहीं देखा है। और इसका इतना ही ना कमेंट करें भाई, सभी लोग ये भी कमेंट करें कि इसका उत्तर कौन सा है। उत्तर आप लोग समझ गए होंगे, इसका उत्तर है सी, दोनों के आंदोलन पर्यावरणीय मुद्दों पर हैं। आप जानते हैं अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार भी दिया जाता है पर्यावरण संरक्षण के लिए, है ना। मेघा पाटकर एक प्रसिद्ध पर्यावरणविद हैं जिन्होंने नर्मदा बचाओ आंदोलन की शुरुआत की थी तथा अमृता देवी बिश्नोई भी पर्यावरण बचाने के लिए पेड़ों को न कटने का अभियान चलाया। इन दोनों द्वारा चलाया गया आंदोलन यानी कि, अ, पर्यावरण आंदोलन, इनका दोनों संबंध पर्यावरण आंदोलन से था। अतः अध्यापक इन दोनों के योगदान पर वार्तालाप के जरिए पर्यावरणीय मुद्दों की जानकारी दे रहा है। है ना मज़ेदार। आगे चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। चिपको आंदोलन की जनक गौरा देवी द्वारा चिपको आंदोलन किस गांव में प्रारंभ किया गया? ये हम अभी आपको बता चुके हैं, इसके बारे में थोड़ा बहुत जानकारी आपने सुन लिया होगा, तो ध्यान से सुनिएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा रैणी गांव। रैणी गांव आपका जानकारी के लिए बता दूं, रैणी गांव उत्तराखंड में स्थित है। चिपको आंदोलन पेड़ों की कटाई को रोकने के लिए प्रारंभ किया गया था। यह एक महत्वपूर्ण आंदोलन था। चिपको आंदोलन की जनक गौरा देवी ने 26 मार्च 1974 ईस्वी को उत्तराखंड के रैणी गांव से अपना आंदोलन प्रारंभ किया और इस आंदोलन का कारण उत्तराखंड के रैणी गांव के जंगल के लगभग में 2500 पेड़ों की कटाई की नीलामी थी। गौरा देवी और अन्य महिलाओं ने नीलामी के खिलाफ विरोध किया और ठेकेदार तथा सरकार के निर्णय पर बदलाव न आने पर महिलाएं पेड़ों को पकड़कर खड़ी हो गई, जिसमें गौरी देवी समेत 21 महिलाएं थीं। अंत में वन्यजीव अधिकारियों ने गौरी देवी की बात मान ली और रैणी गांव का जंगल नहीं काटा गया। इस तरह से इन्होंने पूरे जंगल की सुरक्षा की और यहीं से चिपको आंदोलन की शुरुआत हो चुकी थी। तो है ना सब मज़ेदार रैणी गांव, आपके देवनगरी जिसे बोला जाता है, है ना, उत्तराखंड।
अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, सामाजिक वानिकी का क्या उद्देश्य है? सामाजिक वानिकी का उद्देश्य पर्यावरणीय, सामाजिक व ग्रामीण विकास में मदद के उद्देश्य से वनों का प्रबंधन करना, ग्रामीण क्षेत्रों में चकबंदी करना, वन्य प्राणियों का संरक्षण करना, चारागाहों का विकास करना। क्या है ये मालमाला, मतलब कि इनमें क्या सही है? अब आप लोग समझ चुके होंगे इसमें कौन सा आंसर सही है। इसमें जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ए, पर्यावरणीय, सामाजिक व ग्रामीण विकास में मदद के उद्देश्य से वनों का प्रबंधक करना। ठीक है, कैसे देखिए, सामाजिक वन की पौधरोपण की एक ऐसी पद्धति है जो परंपरागत वनों या स्थापित वनों के अलावा लोगों और सरकारों को निजी अथवा सार्वजनिक भूमि पर पेड़ उगाने के लिए प्रेरित किया जाता है। सामाजिक वानिकी का उद्देश्य पर्यावरणीय, सामाजिक व ग्रामीण विकास में मदद के लिए उद्देश्य से वनों का प्रबंधन करना है। इसके अलावा सामाजिक वानिकी का मुख्य उद्देश्य खाली पड़े स्थानों पर फलदार वृक्ष लगाना, जिससे पर्यावरण की सुरक्षा के साथ-साथ ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार में भी वृद्धि हो। सामाजिक वानिकी की शुरुआत उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में की गई थी। तो आप लोग इन बातों को याद रखें, कंठस्थ कर लें और हमारी आपसे एक हाथ जोड़कर विनम्र प्रार्थना होगी कि आप सभी लोग इस वीडियो को ख़त्म होने के बाद अपने मित्रों में ज़रूर शेयर करेंगे, कम से कम दो चार दोस्तों में अवश्य शेयर करेंगे। इन्हीं उम्मीदों के साथ कुछ और भी क्वेश्चन अभी हम शामिल करेंगे। और हाँ, अगर अभी तक आपने Unacadmy पर फॉलो नहीं किया तो इसी तरह की हर एक क्लास को देखने के लिए Unacadmy पर अवश्य फॉलो कर लें और स्क्रीन पर दिखाए गए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करें अगर आपको फॉलो करने में कोई प्रॉब्लम आती है तो। फॉलो करने के लिए आपको एक ईमेल आईडी और एक पासवर्ड जनरेट करने की ज़रूरत होगी। ईमेल आईडी आपके पास होगी। अगर आपको ईमेल बनाना नहीं आता है, ईमेल आईडी के बारे में नहीं पता कैसे फॉलो करते हैं, ये सभी प्रॉब्लम है, तो आप निसंकोच हमारे ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट करें जो को आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। निसंकोच हमारी टीम आपकी सेवा के लिए तत्पर होगी। अगला क्वेश्चन है, जब ध्रुव में भूमध्य रेखा की ओर बढ़ते हैं तब जैव विविधता क्या होती है? बढ़ती है, घटती है, क्या होती है, स्थिर रहती है या फिर इनमें से कोई नहीं? तो आप लोग समझ चुके होंगे इसका क्या बात है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होता है। जो जैव विविधता है ना बाबू, ये आपकी जब ध्रुवों की ओर बढ़ते हैं तो ये बढ़ती जाती है। क्या होती है? बढ़ती जाती है। ध्रुवों के चारों ओर बहुत बड़ा भाग हिमाच्छादित है। हिमाच्छादित मतलब जानते हैं, बर्फ से ढका हुआ, और ऐसे क्षेत्रों में जीवों और वनस्पतियों का अभाव पाया जाता है। अभाव मतलब जानते हैं, कमी पाई जाती है। अतः ध्रुवों पर जैव विविधता न्यूनतम होती है, लेकिन जब ध्रुवों से भूमध्य रेखा की ओर बढ़ते हैं तब जैव विविधता बढ़ती जाती है।
अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, ये क्या कह रहा है ध्यान दीजिएगा। तरुण भारत संघ के राजेंद्र सिंह को किस कार्य के लिए मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया? कौन सा पुरस्कार? मैग्सेसे पुरस्कार। ऑप्शन आपके सामने है जल संरक्षण, सामुदायिक वानिकी, वनों के संरक्षण और सौर ऊर्जा। तो इनमें से कौन सा सही होगा ये आपको बताना है। आप लोग समझ चुके होंगे इसका राइट आंसर, जल्दी से कमेंट करें, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नंबर ए, जल संरक्षण। जल संरक्षण आप लोग जानते होंगे। मैग्सेसे अवार्ड एवं वर्ष 2015 में इन्हें स्टॉकहोम वाटर पुरस्कार भी प्रदान किया गया था। तरुण भारत संघ के राजेंद्र सिंह को जल संरक्षण के संदर्भ में किए गए प्रयासों के लिए जाना जाता है और इन्हें यानी कि राजेंद्र सिंह को भारत का जल पुरुष भी कहा जाता है। इन्हें जल संरक्षण का कार्य के लिए वर्ष 2001 में मैग्सेसे पुरस्कार, आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि मैग्सेसे पुरस्कार राजेंद्र सिंह को कब दिया गया था, तो 2001 ईस्वी में, और 2015 ईस्वी में इन्हें स्टॉकहोम वाटर पुरस्कार भी दिया गया था। तो इस तरह से आपने 15-16 क्वेश्चन देख लिया। अभी एक दो सवाल हम लोग और भी देखेंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे। ये क्या कह रहा है, निम्नलिखित में कौन सी भारत के तीन जैव विविधता हॉट स्पॉट में से एक है? अरावली हिल्स, खासी हिल्स यानी कि पहाड़ियाँ, हिमालय, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर आप लोग समझ चुके होंगे, ज़्यादा टाइम नहीं है इस वजह से हम आपको जल्दी से डिस्क्राइब करके बता देते हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि हिमालय। जैव विविधता की दृष्टि से भारत का महत्वपूर्ण स्थान है। भारत में कुल चार हॉट स्पॉट क्षेत्र हैं, जिनमें से दो हॉट स्पॉट क्षेत्रों को विश्व के अत्यधिक तप्त हॉट स्पॉट क्षेत्रों में रखा गया है। भारत के चार हॉट स्पॉट क्षेत्र जो हैं उनमें नंबर एक हिमालय क्षेत्र, नंबर दो इंडो बर्मा क्षेत्र, नंबर तीन पश्चिमी घाट और श्रीलंका क्षेत्र और नंबर चौथा है आपका सुंडालैंड क्षेत्र। भारत का हिमालय क्षेत्र सर्वाधिक जैव विविधता जैव विविधता वाला क्षेत्र है। अत्यधिक वर्षा के कारण यहाँ सदाबहार वन पाए जाते हैं। पूर्वी हिमालय हॉटस्पॉट क्षेत्र भारत के उत्तरी पूर्वी भाग, दक्षिणी मध्य एवं पूर्वी नेपाल एवं भूटान के क्षेत्रों में फैला हुआ है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट 8848 मीटर जिसकी ऊंचाई है, यह भी यहीं पर उपस्थित है। तो समझ गए होंगे आप लोग। अगर आप इस पीडीएफ फाइल को प्राप्त करना चाहते हैं जो स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो आप हमें दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट करें, क्लास ज्वाइन करें, आपको सब कुछ मिलेगा। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है आप सभी जानते हैं, पाँच जनवरी को मनाया जाता है, पाँच नवंबर, पाँच जून या फिर पाँच सितंबर। लगभग लोगों को मालूम होगा कि ये पर्यावरण दिवस आपका पाँच जून को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है और ये भारत में ही नहीं पूरे विश्व में मनाया जाता है, क्योंकि सांस लेने के लिए हर किसी को ज़रूरत होती है बाबू, चाहे वो इंग्लैंड में हो चाहे अमेरिका में हो। तो पर्यावरण रहेगा तभी दुनिया रहेगी, देश से कोई मतलब नहीं है, पूरे दुनिया से मतलब है। तो ये पूरे विश्व में ऑल वर्ल्ड में पाँच जून को मनाया जाता है। और पर्यावरण के मुद्दे पर सर्वप्रथम बैठक उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में हुई थी और कहाँ हुई थी? स्कॉटलैंड में आयोजित की गई थी। कहाँ पर? स्कॉटलैंड में आयोजित की गई थी।
अगला क्वेश्चन आप लोग समझ चुके होंगे, अब इसमें कुछ भी नहीं बचा हुआ है हमारे समझ से। अगर कुछ बचा हुआ है तो उसे हम आपको बता देते हैं। एक क्वेश्चन बचा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा रामसर घोषणा की सूची में नम क्षेत्र नहीं है? वुलर झील, रुद्रसागर झील, राजमंद झील या केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। अगर आप चाहें तो आप इस पे वाटरमार्क रिमूव भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको थोड़ी सी प्रक्रिया करनी होगी। दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट करें, आपको वाटरमार्क रिमूव करके ये पीडीएफ फाइल दिया जाएगा बिल्कुल क्लियर में, ठीक है ना। तो आप बिल्कुल निसंकोच कांटेक्ट कर सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आप लोग समझ चुके होंगे कौन सा हो जाएगा, जल्दी से कमेंट करके बता दें, फिर हम आपको बताते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि राजमंद झील। कौन सी झील? राजमंद झील, ठीक है। भारत में कुल आर्द्रभूमि क्षेत्रफल के भौगोलिक क्षेत्रफल का लगभग चार दशमलव छः तीन प्रतिशत है। मतलब फिर से सुन लें, भारत में कुल आर्द्रभूमि क्षेत्रफल भारत के भौगोलिक क्षेत्रफल का चार दशमलव छः तीन प्रतिशत है। भारत उन्नीस सौ बयासी से रामसर समझौते का सदस्य बना। उस समय केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान तथा चिल्का झील को आर्द्रभूमि में शामिल किया गया। रामसर घोषणा की सूची में भारत के 26 आर्द्रभूमि क्षेत्रों को शामिल किया गया है। इनमें वुलर झील जो कि जम्मू कश्मीर में है, रुद्रसागर झील जो कि त्रिपुरा में है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो कि राजस्थान में है, लोकटक झील जो कि मणिपुर में है, ये आदि स्थल शामिल हैं, जबकि राजमंद झील इनमें शामिल नहीं है। इसके अलावा रामसर समझौते के अंतर्गत 26 आर्द्रभूमि क्षेत्र हैं, जिनमें हम आपको सभी नहीं बता सकते। यहाँ पर आप लोग जान सकते हैं, जैसे भूद्र, माफ़ करिएगा, भोज आर्द्रभूमि झील, रुद्रसागर झील, कोल्लूर झील, दीपोर झील और हरिके झील, चंद्रताल झील, वुलर झील और नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य, ये सभी हैं। आप लोग कमेंट करके बताइएगा अगर आपको इसी तरह की और भी क्लास चाहिए तो, और व्हाट्सएप नंबर पे संपर्क करिएगा। आप सभी को तहे दिल से शुक्रिया। चलते चलते एक विनम्र प्रार्थना होगी कि इस लेसन को अपने कम से कम पाँच मित्रों में ज़रूर शेयर करें। और ज़्यादा जल्दी में होने की वजह से आज की आपकी क्लास बहुत अच्छी नहीं हो सकी, लेकिन दोस्तों फिर भी कोशिश रहेगी हमारी कि आपको बिल्कुल बेस्ट क्लास दिया जाएगा, एकदम मस्त क्लास दिया जाएगा। तो व्यस्त रहें, मस्त रहें, देखते रहें और दिखाते रहें आपका अपना मनपसंद PVR Study. आज के लिए इतना ही। मैं राजकुमार यदुवंशी फिर से मिलूंगा अगली क्लास में। Thank you.